Hello good evening friends, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में व्यस्त होंगे। ठीक है, तो पहले आप लोग ये बताइए वॉइस क्वालिटी सब ठीक है? तो पहले आप लोग ये बताइए voice quality. Bunty Raj good evening, Sushil Yadav good evening, MD Aman Arman, Ravindra Sahu good evening, Pramod Yadav good evening, MD Shahid good evening, Amit Yadav, Sushil Yadav, Mithilesh Kumar, voice quality सब ठीक है ना? बताइए। साहिल गेमिंग गुड इवनिंग। तो चलिए आज हम क्लास ट्वेल्थ के LECTURE-08ELECTROSTATICS लेकर के आए हैं <clears throat> फाउंडेशन बैच का, ठीक है। और बिना विलंब के हम सीधा चलेंगे टॉपिक पर। कल हमने पढ़ा था, कल हमने पढ़ा था कि आणविक आधार पर किसी भी वस्तु में कितने आकृतियां होती है, तीन आकृतियां होती है, ठीक है। और इसमें पहला सरफेस होता है, पहला आकृति क्या है, सरफेस है, दूसरा लेंथ है और तीसरा कौन सी होता है, वॉल्यूम होता है। और हम आपको बताए थे कि वैज्ञानिक रॉबर्ट मिलिकन बताए थे कि जब किसी वस्तु को चार्ज देते हैं या चार्ज करते हैं तो वस्तु पर कंटिन्यूअस मतलब संतत रूप से, संतत रूप से आवेश जो है वस्तु के सभी आकृति पर फैलती है। हम आपको बताए थे कि मिट्टी का एक कण उठाइए, यदि उसको भी आप चार्ज देते हो तो उसमें भी चार्ज कंटिन्यूअस रूप से इन तीनों आकृति पर फैलती है, क्योंकि उसमें ये तीन आकृति होती है, ठीक है। तो उसमें हम आपको पृष्ठ से रिलेटेड हम बोले थे कि तीन आकृति से तीन गो थ्योरी आपको बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, तीन गो टॉपिक आता है। एरिया से surface density of charge, length से Linear density of charge, आप वॉल्यूम से Volume density of charge, ठीक है। तो हमने कल आपको मतलब क्या बता दिया था, surface density of charge, आवेश का पृष्ठ घनत्व। और केवल पृष्ठ घनत्व ही नहीं बताया था बल्कि इसका सारा फार्मूला, विमीय सूत्र, एसआई मात्रक सारा कुछ करवा दिया था और इसका आपको हम न्यूमेरिकल्स भी ये दोनों करवा दिया था। आज भी हम स्टार्ट करेंगे कुछ न्यूमेरिकल से, ठीक है, कुछ न्यूमेरिकल से ही स्टार्ट करेंगे हम। तो यदि आप लोग को दिखाई दे रहा है तो यहाँ अमर जादव गुड इवनिंग, क्वेश्चन दिख रहा है? फ्रेश नहीं है, चलिए अब दिख रहा है सबको। अमित यादव अब भी नहीं दिख रहा है। हम्म, चलिए दिख रहा है। तो इसमें हम surface density of charge, आवेश के पृष्ठ घनत्व पढ़ाया था और आवेश के पृष्ठ घनत्व में हम आपको बता दिया था कि आवेश के पृष्ठ घनत्व को कौन सी द्वारा सूचित करते हैं, छोटी सिग्मा द्वारा सूचित करते हैं। और छोटी सिग्मा बराबर होता है क्यू बट्टा ए, मतलब टोटल चार्ज बट्टा टोटल एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन, दो सेंटीमीटर भुजा वाले किसी घन पर बारह माइक्रोकूलम का आवेश है, घन के पृष्ठ पर आवेश का पृष्ठ घन क्षेत्रफल, सॉरी पृष्ठ घनत्व होगा, यहाँ पे क्या होगा, पृष्ठ घनत्व क्या होगा, बात समझ रहे ना। दो सेंटीमीटर भुजा वाले किसी घन पर बारह माइक्रोकूलम का आवेश है, घन के पृष्ठ पर आवेश का पृष्ठ घनत्व क्या होगा। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या कहता है, एगो घन है, कितना सेंटीमीटर का, दो सेंटीमीटर का। तो सबसे पहले क्या बना लेंगे हम, घन बना लेंगे, ठीक है। मान लीजिए ये कोई घन है और इसकी जो भुजा दिया हुआ है ए, वो दिया है दो सेंटीमीटर, ठीक है। दो सेंटीमीटर भुजा वाला कोई घन है जिस पर कितना चार्ज है, अरे जिस पर कितना चार्ज है, 12 माइक्रोकूलम का आवेश है। क्वेश्चन दिख रहा है ना आप लोग को, 2 सेंटीमीटर भुजा वाले किसी घन पर 12 माइक्रोकूलम का आवेश है, घन के पृष्ठ पर आवेश का पृष्ठ घनत्व क्या होगा। मतलब ये मान लीजिए आपका घन है, ये आपका घन है और इसकी भुजा है कितना, 2 सेंटीमीटर, और इस पर जो चार्ज है Q, वो Q का वैल्यू है कितना, Q का वैल्यू है 12 माइक्रोकूलम। कितना है, 12 माइक्रोकूलम। तो इस पर आपको आवेश का पृष्ठ घनत्व मतलब छोटी सिग्मा निकालना है। कल हमने बताया था कि घनत्व का मतलब प्रति एकांक, अर्थात इसके टोटल पृष्ठ पर चार्ज कितना है 12 माइक्रोकूलम और इसकी भुजा है 2 सेंटीमीटर। तो आप क्या लिखोगे, गिवन मतलब दिया हुआ है क्या, ए भुजा ए बराबर 2 सेंटीमीटर और Q जो है वो कितना 12 माइक्रोकूलम। तो यहां से सरफेस डेंसिटी ऑफ चार्ज निकालोगे तो चूंकि surface density of charge sigma बराबर होता है Q बट्टा कौन सी ए, नहीं, तो यहां से टोटल चार्ज, टोटल चार्ज कितना है 12 गुना दस पर पावर माइनस छह कूलम आ ए, ए मतलब गोले का, सॉरी घन का क्षेत्रफल, घन का क्षेत्रफल होता है 6 गुना भुजा स्क्वायर, 6 गुना भुज, सॉरी घन का क्षेत्रफल, ये तो भुजा है ना ए, और इसका ये देखो कूलम में मतलब आवेश तो कूलम में है, माइक्रो कूलम मतलब कूलम तो आवेश का ऐसा ही मात्रक है, लेकिन ये तो भुजा जो है सेंटीमीटर जो है वो भुजा का सीजीएस मात्रक है, तो इसको क्या कौन सी में बदल लेंगे, मीटर में। तो दो भागा एक सौ, ठीक है, क्योंकि न्यूमेरिकल का कॉन्सेप्ट है कि सारे न्यूमेरिकल वैल्यू जो है यूनिट के एक सिस्टम में होना चाहिए। तो दो भागा एक सौ अर्थात आप इसको लिख सकते हो दो गुना दस पर माइनस दो मीटर। तो ये भुजा आप ये घन का हो गया कितना, दो सेंट मतलब दो गुना दस पर माइनस दो मीटर। अब जो है यहाँ पे हमको क्यू बटा ए मतलब क्षेत्रफल, आज चूंकि घन का क्षेत्रफल, घन का क्षेत्रफल होता है, घन का क्षेत्रफल मतलब ए बराबर होता है छह गुना भुजा स्क्वायर, छह गुना भुजा स्क्वायर। तो यहां से ए निकालोगे तो छह गुना दो गुना दस पर पावर माइनस दो मीटर का होल स्क्वायर, मीटर का होल स्क्वायर। तो ए हो जाएगा आपको देखिए छह गुना दो दूना चार गुना दस पर पावर माइनस चार मीटर स्क्वायर। तो छह चौका चौबीस, ये हो जाएगा चौबीस गुना दस पर पावर माइनस चार मीटर स्क्वायर। और ये आवेश में टोटल आवेश में टोटल क्षेत्रफल से भागा दे दो, तो आवेश तो 12 माइक्रोकुलम दिया हुआ है, तो 12 माइक्रो का वैल्यू दस पावर माइनस छह कूलम, और एरिया हो गया आपको 24, मतलब कितना निकला 24 गुना दस पावर माइनस चार मीटर स्क्वायर। अब काटोगे तो बारह दूना चौबीस, और ये देखो माइनस है प्लस माइनस है ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो ये जो छोटी सिग्मा इसका निकलेगा अर्थात आवेश का पृष्ठ घनत्व निकलेगा वो क्या आएगा, छोटी सिग्मा बराबर एक बटा दो, एक बटा दो गुना माइनस है ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और माइनस छः प्लस चार मतलब माइनस दो, दस पर पावर माइनस दो कूलम प्रति मीटर स्क्वायर। या छोटी सिग्मा बराबर आप इसको लिख सकते हो जीरो पॉइंट पाँच गुना दस पर पावर माइनस दो कूलम प्रति मीटर स्क्वायर। ये हो गया आपके ये सवाल का आंसर। बा, बात समझ में आया?
जेके फैंस क्लब समझ में आया? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लिए। ये आपके पहला नंबर का सवाल का आंसर था। अब देखिए दूसरा नंबर का आप लोग बना के आएंगे, स्क्रीनशॉट, सवाल का स्क्रीनशॉट ले लेंगे, अपना बना लेंगे। बहुत आसान सवाल है, समझ रहे ना। दो मीटर, दो, दो नंबर का दस सेंटीमीटर भुजा वाले घन, ये भी क्या है दोस्त, ये भी घन ही है। दो सेंटीमीटर भुजा वाले घन पर अठारह माइक्रोकूलम का आवेश है, तब घन पर आवेश का पृष्ठ घनत्व, मतलब समझ गए ना, जहां पे दो सेंटीमीटर रखा था ए बराबर, यहाँ पे क्या रखोगे दस सेंटीमीटर, क्यू बराबर अठारह माइक्रो, सेम टू सेम सवाल। उसके बाद तीसरा नंबर सवाल, एक सेंटीमीटर भुज, एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले पर कितनी आवेश दी जाए, उस पर आवेश का पृष्ठ घनत्व दो दशमलव छह पांच गुना दस पावर माइनस पांच कूलम प्रति मीटर स्क्वायर हो जाए। अब देखो कितनी आसान सवाल है, कहता है एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले पर कितनी आवेश दी जाए। कोई गोला है जिसकी त्रिज्या कितना है एक सेंटीमीटर, और उस पर कहता है कितना चार्ज दिया जाए कि आवेश का पृष्ठ घनत्व दो दशमलव छह पांच गुना दस पावर माइनस पांच कूलम पर मीटर स्क्वायर हो जाए। ठीक है, तो इसका मतलब त्रिज्या आर दिया हुआ है, गोला का आर दिया हुआ है, आवेश के पृष्ठ घनत्व मतलब छोटी सिग्मा का मान दिया हुआ है, चार्ज निकालना है। कैसे करोगे बताओ। यहाँ पे देखो ये कोई स्फीयर है, ये कोई क्या है, ये कोई स्फीयर है, गोला है, और ये उसका कौन सी है, सेंटर है, ये उसका कौन सी है, ये उसका सेंटर है, और ये उसका रेडियस है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ क्या है, क्वेश्चन में दिया है, मतलब लिखिएगा गिवन दिया है आर बराबर कितना सेंटीमीटर था, एक सेंटीमीटर, मतलब एक सौ से भागा दे करके इसको आप मीटर में ले आओ, एक सौ मीटर मतलब दस पर पावर माइनस दो मीटर, इतना मीटर इस गोला का त्रिज्या दिया हुआ है। उसके बाद इस पर आवेश का पृष्ठ घनत्व मतलब छोटी सिग्मा दिया हुआ है, कितना दिया हुआ था, आप सवाल में देखो कितना दिया हुआ है, दो दशमलव छह पांच गुना दस पावर माइनस पांच, तो दो दशमलव आवेश का पृष्ठ घनत्व दो दशमलव छह पांच गुना दस पर पावर माइनस पांच कूलम प्रति मीटर स्क्वायर। तो उस पर कहता है कितना चार्ज दिया जाए, तो Q बराबर वाट। अब देखो कितना आसान सवाल है, तो चूंकि छोटी सिग्मा बराबर Q बट्टा कौन सी A, यहां से यदि हम Q निकालें, अच्छा यहाँ पे हम स्मॉल q लिए, कोई दिक्कत नहीं, आप स्मॉल q ही दीजिए, स्मॉल q बट्टा A। तो यहां से यदि हम Q निकालें तो छोटी सिग्मा गुना क्या हो जाएगा सूत्र A। अब देखो A यहाँ पे तो गोले का त्रिज्या दिया हुआ है, तो यहाँ पे Q का मान निकालना है, छोटी सिग्मा का मान दिया हुआ है, तो दो दशमलव छह पांच गुना दस पर पावर माइनस पांच कूलम प्रति मीटर स्क्वायर आ गुना क्षेत्रफल, गोले का क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर नहीं होता है, तो क्यू हो जाएगा दो दशमलव छः पाँच गुना दस पावर माइनस पाँच कूलम प्रति मीटर स्क्वायर गुना फोर गुना तीन दशमलव एक चार गुना ये आर स्क्वायर। आर स्क्वायर तो ये दस पर पावर माइनस दो है ही है, दस पर पावर माइनस दो मीटर का क्या कर दीजिएगा होल स्क्वायर। कैलकुलेशन कर दीजिएगा, फटाक से आंसर आ जाएगा। अब देखो मीटर का स्क्वायर है तो ये मीटर का स्क्वायर ये मीटर का स्क्वायर कट जाएगा, खाली बचेगा कूलम। तो ये दो इसके साथ इसको इसको गुना करके आ दो दूना चार, पाँच चार नौ, मतलब दस पर पावर माइनस नौ, आ चार गुना इतना आया, फिर उसके साथ इसको गुना कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। बात समझ में आया? चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए। ये था आपके सवाल नंबर तीन, समझ गए? चलिए अब चौथा नंबर का सवाल कहता है एक वस्तु के पृष्ठ क्षेत्रफल 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है। मतलब देखिए कितना आसान सवाल है। कहता है एक वस्तु के पृष्ठ क्षेत्रफल, पृष्ठ क्षेत्रफल मतलब कोई वस्तु है जिसका एरिया दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, ए मतलब 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, एवं उस वस्तु पर आवेश का पृष्ठ घनत्व 5 स्टेट कूलम पर सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो वस्तु पर कुल आवेश क्या होगा? देखिए कितना आसान सवाल है, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड सवाल है। मतलब ये सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब सीजीएस पद्धति में, स्टेट मतलब ईएसयू प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब ये भी सीजीएस पद्धति में, इसमें इसमें किसी को बदलने का कोई झमेला ही नहीं रहेगा, ठीक है। देखिए ना दोनों, ये भी सीजीएस पद्धति में, ये भी सीजीएस पद्धति में, तो बदलने का कोई झोल ही नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पे क्या करोगे, मतलब छोटी सिग्मा का वैल्यू दिया हुआ है, आप क्या करोगे, स्क्रीनशॉट ले लिए हैं सवाल को, तो थोड़ा सा हम सवाल को साइड करें, बताइए। हाँ चलिए देखिए क्या नंबर का सवाल था, चार नंबर का। तो कहता है एक वस्तु का पृष्ठ क्षेत्रफल, मान लीजिए कि कोई वस्तु का पृष्ठ क्षेत्रफल क्षेत्रफल ही दिया हुआ है, तो चार नंबर में आप क्या लिखोगे, गिवन। क्या लिखोगे, गिवन, गिवन दिया हुआ है। एरिया ए बराबर कितना, 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, दिखाई दे रहा है ना सबको? हाँ 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। उसके बाद देखिए फाइव मतलब इसका पृष्ठ घनत्व उस वस्तु एवं उस वस्तु पर आवेश का पृष्ठ घनत्व, पृष्ठ घनत्व मतलब छोटी सिग्मा, छोटी सिग्मा फाइव ई एस यू प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखो इस पर क्या कहता है, तो उस वस्तु का कुल आवेश मतलब क्यू निकालना है। ये तो देखिए सरलों से सरल सवाल है। सिग्मा बराबर क्यू बाय ए पढ़े ना आप, कल ही तो पढ़ाए थे, सिग्मा बराबर क्यू बाय ए। जो बच्चे नहीं पढ़े ये थ्योरी को वो जाकर के पिछला कल का वीडियो देख लीजिए, पूरा एक घंटा खाली surface density of charge ही समझाए थे हम पूरा। देखिए तो यहाँ से क्यू निकालोगे तो एरिया इसके सिग्मा के गुना में आ जाएगा, तो सिग्मा का भी वैल्यू देखो सीजीएस पद्धति में, क्षेत्रफल भी सीजीएस पद्धति में, तो इसको चेंज करने, किसी को चेंज करने की कोई जरूरत ही नहीं है। तो क्या हो जाएगा बताइए, सिग्मा, सिग्मा का वैल्यू फाइव ई एस यू प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर और गुना में ए है एरिया, मतलब एक सौ, एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ये नहीं हो जाएगा। तो अब देखिए ये, अरे रे रे, यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर है ना, इतना सेंटीमीटर, तो यहाँ देखो सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर कट जाएगा और ये हो जाएगा क्यू बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बराबर पांच गुना एक सौ को दस पर पावर दो लिखोगे ई एस यू, पांच गुना दस पर पावर दो ई एस यू। समझ में आया? कितना आसान सवाल है बताइए। चंदन कुमार गुड इवनिंग, समझ में आ रहा है ना? Daily GK official good evening, Anjali Anand good evening, DK बारह समझ में आ रहा है ना? चलिए चलिए, यदि ये सवाल आपको समझ में आया तो हम आगे बढ़ें। Surface density of charge का लगभग सवाल हम करवा के ही आप बढ़ते चलेंगे, ठीक है। क्यू बराबर एन का जो हार्ड लेवल का सवाल है वो हम बाद में करवा देंगे, कुछ कुछ सवाल करवाए थे वैसे कुछ बच गया था सवाल। चलिए उसके बाद देखिए चार नंबर का हो गया। पांचवा सवाल देखिए कितना आसान है, सवाल को पढ़िए पहले। देखिए कहता है पांच नंबर का सवाल कहता है दो, यदि दो गोले के त्रिज्या का अनुपात एक अनुपात दो है, दो गो कोई गोला है जिसके रेडियस का अनुपात एक अनुपात दो है एवं दोनों गोले पर आवेश का अनुपात एक अनुपात दो है, तब गो, दोनों गोले पर आवेश का पृष्ठ घनत्व का अनुपात क्या होगा। मतलब समझिए, देखिए ये कोई दो गो गोला है, ये कोई क्या है, दो गोला है। देखिए ये कोई दो गोला है जिसके इसका ये ये इसको आप फर्स्ट गोला मानिए, फर्स्ट स्फीयर मानिए आप, इसको पहला गोला मानिए, इसको दूसरा गोला मानिए। तो इसका जो रेडियस होगा, इसका रेडियस आर वन होगा और इसका रेडियस आर टू होगा, और इसका भी सेंटर ओ है, उसका भी सेंटर ओ है, मान लीजिए। अब देखिए कहता है यदि दो गोले के त्रिज्या का अनुपात एक अनुपात दो है, मतलब गिवन दिया है आर वन अनुपात आर टू बराबर कितना, एक अनुपात दो, एक अनुपात दो, ठीक है। एवं दोनों गोले पर आवेश का अनुपात, मान लीजिए ये गोला भी चार्ज है, ये गोला भी चार्ज है, और इस पर जो चार्ज है दोस्त, इस पर चार्ज मान लो Q1 और इस पर चार्ज मान लो Q2, ठीक है। और तुमको दिया हुआ है कि Q1 अनुपात Q2 बराबर कितना दिया हुआ है बताओ, एक अनुपात दो, एक अनुपात दो। तो कहता तब गोले पर आवेश के पृष्ठ घनत्व का अनुपात, मतलब सिग्मा वन, सिग्मा वन ये पहला गोला पर आवेश का पृष्ठ घनत्व सिग्मा वन और इस पर सिग्मा टू, तो सिग्मा वन अनुपात सिग्मा टू बराबर वाट, समझ रहे हो ना। तो देखो चूंकि सर सिग्मा बराबर होता है क्यू बट्टा ए, तो इसीलिए सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू बराबर क्यू वन बट्टा ए वन बट्टा क्यू टू बट्टा ए टू, मतलब सिग्मा वन का क्यू वन बट्टा ए वन, सिग्मा टू का क्यू टू बट्टा ए टू, समझ रहे हो ना। तो यहाँ देखो हम शिवशंकर दिल्ली जी के ऑफिशियल शिवशंकर कुमार, ठीक है पढ़िए। देखिए तो ये हो जाएगा सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू बराबर, यहाँ पे देखो पलटोगे तो क्यू वन बट्टा ये ए वन, सॉरी ये क्या हो जाएगा क्यू वन बट्टा ए वन गुना ए टू सबसे ऊपर, तो ए टू बट्टा क्यू टू हो जाएगा, ए टू बट्टा कौन सी हो जाएगा क्यू टू हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है, क्यू टू बट्टा ए टू, हाँ तो ये हो जाएगा सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू बराबर, अब देखो क्यू वन बट्टा क्यू टू, मतलब क्यू वन का वैल्यू वन और क्यू टू का वैल्यू टू, अनुपात का मतलब यह ना होता है। तो यहाँ पे क्यू वन के जगह क्या रख सकते हो एक, अच्छा A one, A one A two को हम बाद में पहले क्यू वन क्यू टू को इधर ले आते हैं, तो एक बट्टा दो इसको कर दो गुना ए टू बट्टा ए वन, मतलब ये एरिया ऑफ सेकेंड स्फीयर और बट्टे एरिया ऑफ फर्स्ट स्फीयर, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा आपको, देखो इसको थोड़ा सा और हम साइड कर लेते हैं सवाल को, स्क्रीनशॉट तो आप लोग ले ही लिए होंगे।
देखिए तो यहाँ पे सिग्मा वन बटा सिग्मा टू हो जाएगा बराबर एक बटा दो। एक बटा दो समझ में आया ना कैसे आया? Q1 का वैल्यू देखो ना, Q1 का वैल्यू एक, Q2 का वैल्यू दो, और Q2 को हम A1 के जगह लाए, A1 को जो है Q2 के जगह दे आए। देखिए ना यहाँ पे A2 बटे A1, समझ में आ रहा है ना? हाँ, तो ये हो जाएगा एक बटा दो गुना A2, A2 मतलब दोस्त सेकेंड स्फीयर का क्षेत्रफल, तो फोर पाई आर टू का स्क्वायर अब बट्टा में ए, ए वन, ए वन मतलब प्रथम गोले का क्षेत्रफल, तो फोर पाई आर वन का square, R four pi four pi cut जाएगा और ये हो जाएगा सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू बराबर एक बट्टा दो गुना आर टू बट्टा आर टू बट्टा आर वन का भी स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर है तो पूरा होल स्क्वायर चढ़ा दो, तो ये हो जाएगा सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू बराबर एक बट्टा दो गुना, देखो फिर यहाँ पे देखो आर टू का वैल्यू दो है, आर वन का वैल्यू वन है, तो इसका मतलब आर टू ऊपर में है तो दो बट्टा एक का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू हो जाएगा एक बट्टा दो गुना चार बट्टा एक, दो दूना चार, और इसीलिए सिग्मा वन अनुपात सिग्मा टू निकालोगे तो दो अनुपात एक। समझ में आया? यहाँ पे देखिए आंसर भी है दो अनुपात एक। कोनो दिक्कत? समझ में आ रहा है ये सब सवाल दोस्त? ये सब बोर्ड लेवल का ही सवाल है, कोई अच्छा लेवल का सवाल ये सब नहीं है, ज्यादा हार्ड नहीं है। साहिल गेमिंग नहीं समझ में आया? कभी नो सर कभी यस सर बोल रहे हैं यार, नहीं समझ में आया? चलिए MD Arman yes sir, yes sir आ गया। चलिए पसीना निकल जाता है, <laughs> आप लोग भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हाँ चलिए समझ में आ गया, स्क्रीनशॉट लिए आगे बढ़े। चलिए अगला सवाल देखिए कितना नंबर का होगा। सवाल दिख रहा है ना सबको?
चलिए पांच नंबर का सवाल हो गया। छठा देखिए, वही सेम चीज है। देखिए दो गोले पर के आवेश बराबर है, यदि, यदि आवेश का आयतन घनत्व, सॉरी यहाँ पे आयतन घनत्व के बारे में पूछ रहा है और आयतन घनत्व तो अभी हमने पढ़ाया नहीं, ये सवाल को हम बाद में बता देंगे। वैसे यहाँ पे देखिए रो बराबर क्यू बाय we है और सेम सवाल यहाँ छह नंबर पर देखिए, ये छह न-, इसका छह नंबर का सवाल और इसका छह नंबर का सवाल, दोनों सवाल सेम है दोस्त। हम ई थ्योरी पढ़ाएंगे ना, अभी पढ़ाएंगे ई थ्योरी तो वहां पे ये सवाल करवा देंगे, इसको अभी छोड़ दीजिए आप। सातवां सवाल देखिए, कहता है यदि दो गोले के आवेश का पृष्ठ घनत्व बराबर है, देखिए सेम सेम सवाल है, गोले का, गोले से संबंधित है। देखिए ये दो गो गोला है, ये दोनों का कहता है आवेश का पृष्ठ घनत्व, मतलब इस पहला गोला पर मान लो कि आवेश का पृष्ठ घनत्व सिग्मा वन, क्या मानोगे, इसका मानो सिग्मा वन, इसका मानो सिग्मा टू, क्योंकि आवेश के पृष्ठ घनत्व को सिग्मा द्वारा ही ना सूचित करते हैं। दो गोले, गोले की आवेश का पृष्ठ घनत्व बराबर है एवं दोनों गोले की त्रिज्या का अनुपात एक अनुपात चार है, मतलब इसकी त्रिज्या मान लो आर वन और इसकी त्रिज्या मान लो are to, और दिया है आपको आर वन अनुपात कौन सी, आ, अरे आर वन अनुपात are to बराबर कितना दिया हुआ है, एक अनुपात चार, एक अनुपात चार, और सिग्मा वन बराबर है किसके, सिग्मा टू के, ठीक है, दोनों का पृष्ठ घनत्व बराबर है। तो अब देखिए त्रिज्या का अनुपात एक अनुपात चार है, तब दोनों गोले के आवेश का अनुपात क्या होगा, मतलब Q1 अनुपात Q2 बराबर वाट, मतलब समझ रहे हो ना, सिग्मा वन बट्टा सिग्मा टू अभी जो जस्ट पढ़ा है, Q1 बट्टा A1 बट्टा Q2 बट्टा A2, समझ गए ना, फार्मूला लगा देना अभी जैसे जैसे बनाए हैं, आ, लेकिन यहाँ पे सिग्मा वन बराबर सिग्मा टू है तो सिग्मा वन और सिग्मा टू दोनों कट जाएगा। क्यों कट जाएगा, क्योंकि आप सिग्मा टू के जगह भी सिग्मा वन इस्तेमाल कर सकते हो, सिग्मा वन बटा सिग्मा वन मतलब कट के वन आएगा, समझ गए ना। इसमें से तुमको आवेश का अनुपात ज्ञात करना है, फटाक से बन जाएगा, समझ गए, बन जाएगा सवाल। रॉयल रामकुमार नहीं समझ आया सर। देखिए ये ऑफलाइन वाला बैच में बताया हुआ सवाल है और ये पांच नंबर का सवाल है, इस सवाल में तो कोनो अनुपात मतलब अंतर ही नहीं है। देखिए आवेश के पृष्ठ तो यदि आपको समझ में नहीं आया इसका मतलब एमडी अरमान कौन से नंबर का सवाल बना रहे हैं? सात नंबर का सवाल बना रहे हैं, छह नंबर का नहीं बनाए। छह नंबर का यहाँ पे देखो, यहाँ पे दोनों सेम है, सात नंबर का सवाल बना रहे हैं, बहुत आसान सवाल है, सेम सवाल है। अब देखो तो यहाँ पे क्या नाम था, रॉयल राम कुमार, आप कल का वीडियो देखिएगा, ठीक है, फिर आपको बेहतर समझ में आएगा। आवेश के पृष्ठ घनत्व के बारे में कल बता दिए थे हम, ठीक है। तो यहाँ पे पलटोगे तो ये हो जाएगा Q1 बट्टा, मतलब Q1 बट्टा A1 गुना A2 बट्टा A2 बट्टा हो जाएगा Q2। अब देखो अभी क्या बोले, सिग्मा वन बट्टा सिग्मा वन कर सकते हो क्योंकि दोनों बराबर है। और यहाँ पे देखो Q1 बट्टा Q A1 को Q2 के जगह Q2 को A1 के जगह गुना में है, दे सकते हैं हम। अब A2 बट्टा हो जाएगा A1, ठीक है, ये कट के क्या हो जाएगा वन बट्टा वन हो जाएगा। इधर जो है Q1 बट्टा Q2 गुना A2 मतलब four by four pi R two का होल स्क्वायर बट्टा four pi four pi R one का होल स्क्वायर, समझ गए ना। अब यहाँ पे देखो तो वन बराबर इधर वन बचा तो Q1 बट्टा Q2 गुना फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, आर वन बट्टा are to, त्रिज्या का अनुपात यहाँ पे दिया हुआ है, देखो आर वन बट्टा are to त्रिज्या का अनुपात, आर वन का वैल्यू एक है, are to का वैल्यू चार है, तो आर वन की जगह एक रखेंगे, are to के जगह चार रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, ए are to के जगह चार तो चार बट्टा एक का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा एक बराबर क्यू वन बट्टा क्यू टू गुना चार चौका सोलह बट्टा एक। इसको इधर भेजोगे तो ये एक भागा में है तो इधर गुना में, और ये सोलह गुना में है तो इधर भागा में, क्यू वन बट्टा क्यू टू। तो इसीलिए क्यू वन अनुपात क्यू टू निकालेंगे तो ये हो जाएगा एक अनुपात सोलह। यहाँ पे देखिए आंसर भी वही दिया होगा शायद, शायद क्या वही होगा, बनाया है तो यहाँ पे देखिए सेम है ना, एक अनुपात सोलह। बात समझ में आया? जिसको नहीं समझ में आ रहा है तो आप कल का वीडियो पहले देख लीजिए, कल हमने सारे टॉपिक को, कल हम सारा टॉपिक को क्लियर किए हुए, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। चलिए तो आज से दोस्त आपका अगला थ्योरी, अगला, अगला कौन थ्योरी स्टार्ट हो रहा है। कल surface density of charge मतलब पढ़ा दिए थे, आज दूसरा थ्योरी है what do you mean by linear density. दूसरी आकृति वस्तु में क्या होती है, रैखिक होती है, अर्थात लंबाई होती है। तो दूसरी आकृति हो गया, मतलब दूसरा थ्योरी जो आपको पूछा जाता है इससे वो पूछा जाता है कि what do you mean by, what do you mean by linear density of charge, write its dimensional formula and SI unit, अर्थात आवेश का रैखिक घनत्व। पहली आकृति क्या था, पृष्ठ, तो पृष्ठ से पृष्ठ घनत्व, और दूसरा लंबाई होती है हर एक वस्तु में, तो लंबाई से रैखिक घनत्व, आवेश के रैखिक घनत्व से आप क्या समझते हैं, इसकी बीम या सूत्र एवं एसआई मात्रक लिखे। तो देखिए लीनियर Density of charge मतलब आवेश का रैखिक घनत्व, आवेश का रैखिक घनत्व। देखिए हम कल क्या बताए थे, घनत्व का मतलब कल का वीडियो में घनत्व और आयतन दोनों में क्या अंतर है ये भी हम कल बताए थे। जो बच्चा नहीं देखे कल का वीडियो हंड्रेड परसेंट देखिए तभी आज समझ में आएगा। देखिए घनत्व मतलब प्रति एकांक, प्रति एकांक, ठीक है। और रैखिक मतलब क्या होता है, लंबाई होता है। क्या होता है, लंबाई। आ, आवेश मतलब तो जानवे करते हैं, आवेश नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो क्या हुआ सेंटेंस क्या हुआ कि किसी वस्तु के प्रति एकांक लंबाई पर, किसी वस्तु के प्रति एकांक लंबाई पर, यहां सॉरी लंबाई, किसी वस्तु के प्रति एकांक लंबाई पर आवेश के परिमाण को, किसके परिमाण को, चार्ज के परिमाण को, आवेश के परिमाण को आवेश का रैखिक घनत्व कहते हैं। यहाँ पर डेफिनेशन भी लिखा हुआ देखिए, किसी वस्तु के प्रति एकांक लंबाई पर विद्युत आवेश के परिमाण को आवेश का रैखिक घनत्व कहते हैं। अर्थात प्रति एकांक का क्या मतलब होता है कि जैसे हम कल भी आपको बताए थे कि मान लो एक डब्बा में बीस गो गेंद रखा हुआ है, आपको कहेगा कि जाइए एकांक गेंद निकाल के लाइए, तो एक गेंद को निकाल के लेकर के जाओगे, ठीक है। तो किसी भी आकृति का, किसी भी वस्तु के इकाई भाग को, इकाई इकाई एरिया को हम प्रति एकांक कहते हैं, ठीक है। या इकाई लेंथ को, इकाई इकाई वॉल्यूम को या इकाई एरिया को हम इकाई भाग कहते हैं, ठीक है। तो इकाई कैसे निकलेगा, जैसे मान लो मान लो आप कि ये कोई पेन है, ठीक है, ये कोई क्या है, पेन है, और ये एल लंबाई, एल लंबाई मतलब दस सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, कुछ ना कुछ तो लेंथ होगी ना उस पेन का। जैसे आपके हाथ में ये पेन है, कुछ ना कुछ तो लेंथ होगी, और इसको आप रगड़ करके आवेश दिए हो, चार्ज दिए हो, इस पर टोटल मतलब वैज्ञानिक रॉबर्ट बताया था ना कि कंटिन्यूअस रूप से फैल जाता है, तो इस पर पूरा चार्ज फैल गया है, तो इस पर टोटल चार्ज क्यू है और इसकी टोटल लंबाई एल है। आपको कहेगा कि रैखिक घनत्व बताओ, रैखिक घनत्व पूछ रहा है तो प्रति एकांक लंबाई, इस टोटल लंबाई के इकाई भाग के लंबाई का आवेश मांग रहा है। तो सीधी सी बात है, हम बार बार वही कहते हैं कि एक डब्बा में मान के चलो पचास गेंद और पूरे डब्बा का मूल्य है पांच सौ रुपया, तो एक डब्बा का एक गेंद का मूल्य बताओ, तो पांच सौ भागा पचास, कुल मूल्य में कुल गेंद की संख्या से भागा दे देंगे। तो वही बात है कि यहाँ पे टोटल लंबाई टोटल चार्ज, तो टोटल चार्ज में टोटल लेंथ से क्या कर दो, भागा दे दो, तो इकाई लेंथ का एकांक भाग के लंबाई का क्या निकल जाएगा, आवेश निकल जाएगा, और इसी को कह दीजिएगा आप आवेश का रैखिक घनत्व। कोनो दिक्कत? तो यहाँ पे देखिए परिभाषा लिखा हुआ है, अथवा करके दूसरा परिभाषा, ये फार्मूला वाला परिभाषा कि किसी वस्तु पर की कुल आवेश, किसी वस्तु पर की कुल आवेश एवं उस वस्तु के लंबाई के अनुपात को आवेश का रैखिक घनत्व कहते हैं। किसी वस्तु पर की कुल आवेश एवं उस वस्तु के कुल लंबाई के अनुपात को आवेश का रैखिक घनत्व कहते हैं। कोनो दिक्कत? यहां देखिए अंग्रेजी में उसी का डेफिनेशन का अंग्रेजी देखिए, किसी वस्तु की प्रत्येक लंबाई पर। हाँ शिवशंकर कुमार, बहुत अच्छा। The amount of electric charge on per unit length of any body is called linear density of charge. मतलब किसी वस्तु के वही वाला हिंदी जो बताए थे, और अथवा और या करके दूसरा परिभाषा जो अथवा करके, the ratio of total charge of any body and its length is called linear density of charge. मतलब किसी वस्तु के कुल लंबाई एवं उसके कुल आवेश, किसी वस्तु की कुल आवेश एवं उसके लंबाई के अनुपात को आवेश का रैखिक घनत्व कहते हैं। It is denoted by lambda, it is denoted by lambda, ई है लैम्डा, ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, देख रहे हो ना, इसे लैम्डा द्वारा सूचित किया जाता है। किसको? तो आवेश के रैखिक घनत्व को। तो आप यहाँ it is denoted by lambda परिभाषा लिख लोगे और ये थ्योरी लिख करके डेफिनेशन, और डेफिनेशन के बाद जो है स्टार पॉइंट दे करके it is denoted by lambda, it is a scalar quantity, ये भी लिख सकते हो आप, it is a scalar quantity. यह कौन राशि है? यह अदिश राशि है, अदिश राशि है। अच्छा, अदिश राशि है तो बीजगणितीय योग के नियम का पालन भी करेगा, नहीं करेगा बताइए, हाँ या ना? बीजगणितीय योग के योग के नियम का नियम का पालन करती है। स्केलर, हाँ, जितना स्केलर क्वांटिटी है हर तो बीजगणितीय योग के नियम का पालन करेगा ना, तो इसलिए इसे लैम्डा ये सब लिख लेंगे ऑब्जेक्टिव पॉइंट के लिए। पीछे करिए ना हिंदी वाला लिख, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बाद में। एमडी अरमान ऑफलाइन है, चलिए देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, समझ रहे हैं ना, कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, ठीक है, अब बाकी ठीक है। चलिए तो ये सब लिख करके आप ये फिगर बनाइएगा, इसको मत लिखिएगा। और उसके बाद मान लीजिए इसको P या इसको Q मान लीजिए और इसको पूरा चार्ज दे दीजिएगा, ठीक है। ये क्या है, पूरा चार्ज दे दीजिएगा इस बॉडी को, इस बॉडी को चार्ज दे दीजिएगा। और इस पर टोटल चार्ज को आप क्या मान लीजिएगा, तो Q मान ले लीजिए, मान लीजिए, क्या मान लीजिए, Q मान लीजिए। टोटल चार्ज को आप कौन सी मान लो, Q मान लो। और इसके लेंथ को आप, इसके लेंथ को L मान लो, क्या मान लो, L। तो और ये फिगर बना करके यहाँ लिखना लेट, लेट मतलब माना, PQ, PQ कोई L लंबाई की, L लंबाई की वस्तु है, M L लंबाई की वस्तु है जिस पर कुल आवेश, जिस पर कुल आवेश क्या माने हो, क्यू ना, क्यू है, ठीक है। ये फिगर बना करके, ये माना कि लिख करके अब हम आगे बढ़ते हैं। समझ में आया यहाँ पे? तो जब देखिए इसकी टोटल लंबाई एल है, पूरा चार्ज है तो चार्ज हम क्यू माने हैं, तो इसके अब इस पर आप इसके रैखिक घनत्व क्या होगा, क्यू बटा एल हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? देखिए इसीलिए लीनियर Density of charge मतलब आवेश का रैखिक घनत्व, आवेश का रैखिक घनत्व मतलब लैम्डा, आवेश के रैखिक घनत्व मतलब लैम्डा, टोटल चार्ज बटा टोटल लेंथ। तो टोटल चार्ज मतलब क्या दोस्त, कुल आवेश है ना, तो कुल आवेश क्यू है, अरे सॉरी आप स्मॉल क्यू माने हो ना, टोटल चार्ज को आप क्या माने हो, आ, तेरी ये मच्छर भी ना, Q by L, total charge बटा टोटल लेंथ मतलब टोटल चार्ज क्यू आ लेंथ एल। समझ में आया? अब देखिए तो लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बाय एल। अब देखो क्यू बराबर फार्मूला पढ़े हो आप, क्यू बाय एन, एन गुना ई भी नहीं, तो ये, ये वैल्यू यदि इसमें रखोगे तो इसीलिए लैम्डा बराबर हो जाएगा एन गुना ई और बट्टे में कौन चीज एल। समझ में आया? समझ में आया? हाँ। तो अब देखिए डायमेंशनल फार्मूला ऑफ लैम्डा मतलब आवेश के रैखिक घनत्व का विमीय सूत्र, आवेश के रैखिक घनत्व का विमीय सूत्र, विमीय सूत्र। अब देखो रैखिक घनत्व को लैम्डा द्वारा सूचित करते हैं और लैम्डा बराबर फार्मूला होता है क्यू बट्टा एल, नहीं तो क्यू का तो दोस्त विमीय सूत्र एटी पढ़े हैं ना आप, और चार्ज का इससे पहले भी हम पढ़ा चुके हैं जब स्टार्ट किए थे ये इसी लेक्चर में, मतलब इसका जो, अ, ट्वेल्थ ये चैप्टर का जो स्टार्टिंग लेक्चर था उसी में हम चार्ज और जहां पे पढ़ाए थे उसका विमीय सूत्र लिखा दिए थे। उसके बाद लेंथ तो खुद ही फंडामेंटल क्वांटिटी है, इसका विमीय सूत्र क्या होता है एल। अब देखो नीचे में एल पर पावर नहीं कुछ तो वन, ऊपर जाएगा तो माइनस वन, तो यहाँ देखो A T L minus one, ये हो गया आवेश के रैखिक घनत्व का विमीय सूत्र। एसआई यूनिट ऑफ लैम्डा मतलब आवेश के रैखिक घनत्व का एसआई मात्रक। यदि विमीय सूत्र से मात्रक निकालोगे तो विद्युत धारा का एम्पियर, समय का सेकेंड और लंबाई का कौन सी मीटर पर, अब पावर माइनस वन है तो माइनस वन हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। या, या, या इससे यदि मात्रक निकालोगे तो चार्ज का होता है कूलम और लंबाई का होता है मीटर, तो कूलम आदमी बट्टा में मीटर है ना, ऊपर जाएगा तो माइनस वन, क्योंकि इस पर नहीं कुछ तो मीटर पर नहीं कुछ तो वन होगा, वन होगा नीचे में प्लस में, ऊपर जाएगा तो माइनस वन। तो इसलिए इस बार भी बिहार बोर्ड के एग्जाम में यही को यही ना पूछा था ऑब्जेक्टिव में कि रैखिक घनत्व का मात्रक क्या होता है, तो कूलम मीटर इनवर्स। या या करके दे दीजिएगा, या यदि इस पर से माइनस आपको हटाना है तो इसको कौन सी में दे दो, प्रति में, किसको, मीटर को, तो ये हो जाएगा कूलम प्रति मीटर, ठीक है। अर्थात इसका आप लिख सकते हो कूलाम प्रति मीटर, ठीक है, माइनस हट जाएगा, ठीक है। चलिए समझ में आ रहा है, ये आपका सेकेंड टॉपिक भी लीनियर डेंसिटी खत्म हो गया। अब इसका सवाल करवाते हैं, देखिए चलिए स्क्रीनशॉट ले लिए सब, पेट भर गया। <laughs> रिवाइज करो ना यार, पेट भर गया, दस ही मिनट में पेट भर जाता है तुम लोग का। <laughs> आए? <laughs> और जबकि हम अपने स्पीड पर बहुत ब्रेक लगाए हैं, आए? सुपर फास्ट वाला स्पीड जो चलता था पिछले वीडियो सब में, वो वाला स्पीड में इसका मतलब नहीं संभाल पा, पा रहा होगा तुम लोग क्या? आए? रविंद्रा कुमार यादव <laughs> स्पीड पर फुल ब्रेक लगा दिए हैं, कितना स्लो स्लो पढ़ाए हैं आज। हैं? वो सुपर फास्ट वाला स्पीड देते, इसका मतलब आप लोग नहीं संभाल रहे थे क्या? चलिए चलिए अब हम आगे इसका सवाल करवाते हैं, ठीक है। इसका सारा फार्मूला और सब देख लिया आप, देखिए आप एक दो एक दो एग्जाम्पल भी करते चलिए। यहाँ पे देखो, ये example number first, example number first कहता है 40 सेंटीमीटर लंबी किसी वस्तु पर 18 माइक्रोकूलम का आवेश है, तो उस वस्तु पर आवेश का रैखिक घनत्व। बिल्कुल गरीब सा सवाल है <laughs> मतलब समझ रहे हो ना, बहुत आसान सवाल है, बहुत, आप सोच नहीं सकते हो कि कितना आसान है, ठीक है। ये देखो, अरे अरे मान लो ये ए और बी कोई एल लंबाई की वस्तु है और क्वेश्चन में उसकी लंबाई दिया हुआ है आपको 40 सेंटीमीटर, ठीक है। और इस पर टोटल ये पूरी तरीका से क्या है दोस्त, आवेशित है, ये पूरी तरीका से क्या है, चार्ज है। और इस पर जो आपको चार्ज दिया हुआ है वो चार्ज कितना दिया हुआ है, देखो Q बराबर दिया है 18 माइक्रोकूलम। बात समझ रहे हो ना, यहाँ से यहाँ तक जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट है, फैला हुआ है, उसका वैल्यू दिया हुआ है 18 माइक्रोकूलम। तो कहता आवेश का रैखिक घनत्व बताओ, तो यहाँ पे लिखेंगे सर गिवन दिया हुआ है L बराबर 40 सेंटीमीटर, मतलब देखो कूलम एसआई मात्रक आवेश का, इस सेंटीमीटर सीजीएस बदलना पड़ेगा ना, तो 40 भागा सर 100, जीरो जीरो कट जाएगा सर, 0.4 मीटर हो जाएगा सर। और Q जो दिया हुआ है सर 18 माइक्रोकूलम, मतलब 18 गुना दस पर पावर माइनस छह कूलम। तो अब सर आवेश के रेखिक घनत्व मतलब लौंडा सॉरी लैम्डा बराबर व्हाट, ठीक है। तो यहाँ पे लैम्डा बराबर हो जाएगा Q बाय L। बात समझ रहे हो ना सर? आप ही ना बोल रहे बोले थे पेट भर। अच्छा अच्छा, यूनिट के बारे में बोल रहे हो। तो अभी यूनिट स्टार्ट कहाँ, मतलब अभी तो छोटा छोटा टॉपिक पढ़ा रहे हैं ट्वेल्थ क्लास का। डेली जीके ऑफिशियल, ऑफलाइन ऑनलाइन में अंतर है यार। अच्छा देखो, तो यहाँ पे Q का क्या हो जाएगा, 18 गुना दस पर पावर माइनस छह कूलम, L कितना 0.4 मीटर, दशमलव उड़ाओगे 180 हो जाएगा, तो लैम्डा बराबर 180 भागा चार गुना दस पावर माइनस छह कूलम प्रति मीटर। काटोगे तो चार चौका सोलह, आप बच गया कितना दो ना, तो पांच चौका बीस, चार चौका सोलह, दो अठारह, पांच चौका बीस, ठीक है। तो लैम्डा बराबर फोर्टी पैंतालीस ना, <laughs> दस पावर छह मतलब कूलम प्रति मीटर। अर्थात इसमें इसको ऐसे सुंदर से स्टैंडर्ड मानक रूप में 4.5 गुना दस पावर माइनस फाइव कूलम प्रति मीटर भी लिख सकते हो। अंडरस्टैंड? चलिए, आवेश का रैखिक घनत्व का ये पहला एग्जांपल था, आगे बढ़े। अरे सब सो गया है क्या जी? अब देखिए सेकेंड, सेकेंड एग्जांपल। हम्म, कोटा फुल हो जाता है तुम लोग का थोड़ा सा में ही। चलिए दूसरा क्वेश्चन, आवेश का आयतन घनत्व से, अरे रे रे वो क्वेश्चन पहले इस पर एक दो क्वेश्चन करवा, एक दो क्वेश्चन और दे देते हैं, उसके बाद इस टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। सॉरी, हमको लगा कि उसका और है कोई क्वेश्चन, एक ही एग्जाम्पल था क्या। चलिए इसमें से करवाते हैं। चलिए इसका तो अभी आप लोग स्क्रीनशॉट लिए ही थे।
अरे इसको उधर फेंको। देखिए यहाँ पे लेमडा बराबर क्यू बाय एल या क्यू बराबर लेमडा गुना एल, मतलब दो टाइप का सवाल आएगा आपको। पहला, 80 सेंटीमीटर धातु के छड़ पर 120 माइक्रोकूलम का आवेश है, तो उस धातु के छड़ पर आवेश का रैखिक घनत्व। अभी जो हम बताए वो सेम टू सेम सवाल है, पर एक नंबर का सवाल आपको घटाक से बन जाना चाहिए, कोई शिकायत नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमने सेम सवाल अभी जस्ट बताया है, ठीक है। उसके बाद दूसरा सवाल देखो, देखो ना इसमें एल दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है, लेमडा चाहिए, निकल जाएगा ना। नो सर सोए नहीं है, पढ़ रहे हैं। तो बताओ यार, कुछ कुछ बताओ, लाइव का मतलब क्या, आप मेरे सामने हो तो कुछ बत, बोलोगे तब ना हमको भी लगेगा कि। चलिए एक नंबर का सवाल हो जाएगा। दूसरा देखिए, दूसरा सवाल कहता है कि 20 सेंटीमीटर लंबी किसी धातु के छड़ पर आवेश का रैखिक घनत्व तीन दशमलव दो गुना दस पर माइनस चार कूलम प्रति मीटर है, तो उस पर आवेश का परिमाण क्या होगा। देखिए कितना, दो नंबर का सवाल बहुत आसान है। देखिए कहता है 20 सेंटीमीटर लंबी किसी धातु, मतलब एल दिया है 20 सेंटीमीटर, कोई धातु का छड़ है जिसका लंबाई है 20 सेंटीमीटर। उसके बाद कहता है आवेश का रैखिक घनत्व, मतलब लेमडा बराबर तीन दशमलव दो गुना तीन दस, तीन दशमलव दो गुना दस पर पावर माइनस चार कूलम प्रति मीटर, तो इस पर चार्ज निकालना क्यू बराबर वाट, चूंकि लैम्डा बराबर होता है ना क्यू बाय एल, पढ़े है ना अभी जस्ट, तो यहाँ से क्यू निकालोगे तो लैम्डा गुना एल, लेकिन देखो ये कूलम प्रति मीटर ऐसा ही मात्रक में है, ये सेंटीमीटर सीजीएस मात्रक, इसको मीटर में बदल लेंगे तो दो भागा एक सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा ये मीटर, तो ये आज देखो दो बट्टा दस हुआ, तो दो बट्टा दस को आप दो गुना दस पर पावर माइनस एक लिखो या जीरो पॉइंट दो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे लैम्डा का वैल्यू देखो तीन दशमलव दो गुना दस पर पावर माइनस चार कूलम प्रति मीटर गुना लैम एल, एल का वैल्यू कितना है दो गुना दस पर पावर माइनस एक मीटर, ठीक है। यहाँ पे देखो मीटर से मीटर कट जाएगा, ठीक है, तो क्यू हो जाएगा तुमको दो दूना चार, तीन दूना छह, मतलब छह दशमलव चार और चार एक पाँच, मतलब दस पर पावर माइनस पाँच कुलाम, छह दशमलव चार गुना दस पर पावर माइनस पाँच कुलाम, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा इसका। हाँ दो नंबर का भी हो जाएगा, आसान सवाल है, इस सब में कोनो दिक्कत है नहीं दोस्त। राहुल कुमार, चलिए अब हम थोड़ा सा समय भी हो चुका है, एक ही फार्मूला को दस तरीका से समझाते थे। हाँ तो अभी नहीं समझा रहे हैं, यहाँ भी तो समझा रहे हैं यार, ऑफलाइन ठो में ही थोड़ी समझा रहे थे, सब जगह यहाँ भी समझा रहे हैं। चलिए दोस्त, आज हमने surface density of charge का न्यूमेरिकल देखा, उसके बाद एक theory linear density of charge देखा और लीनियर density of charge का न्यूमेरिकल देखा। एक न्यूमेरिकल हम और इस पर करवाते हैं, फिर हम इस, इस सेशन को खत्म करेंगे, ठीक है। चलिए, और कल देखेंगे Volume density of charge, और यदि हमको समय मिला तो कूलम्स लॉ भी हम कल पढ़ा देंगे, ठीक है। कल हम खतरनाक टॉपिक कूलम्स लॉ भी स्टार्ट करेंगे। चलिए तीस सॉरी तीसरा नंबर का सवाल देखिए। तीसरा नंबर का सवाल कहता है यदि दो वस्तु के लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा उस पर आवेश का अनुपात तीन अनुपात दो है तो उस वस्तु पर आवेश का रैखिक घनत्व का अनुपात क्या होगा। देखिए कोई दो वस्तु है, ये कोई दो वस्तु है, मान लीजिए ये कोई दो वस्तु है, मान लो ये, और इसके लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन, मतलब ये मान लो पहला वस्तु है और ये जो है दूसरा वस्तु है, इसकी लंबाई L1 है, इसकी लंबाई L2 है, ठीक है। और इसका ये दोनों के लंबाई का अनुपात जो है आपको दिया है L1 अनुपात L2 बराबर कितना, दो अनुपात तीन, ठीक है, दो अनुपात तीन इसके अनु, लंबाई का अनुपात दिया है तथा उस पर आवेश का अनुपात, मतलब इस पर चार्ज मान लो Q1, इस पर चार्ज मान लो Q2, और Q1 अनुपात Q2 दिया हुआ है कितना, तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो दिया है। तो कहता आवेश के रैखिक घनत्व मतलब लैम्डा वन अनुपात लैम्डा टू बराबर वाट, मतलब इस पर आवेश के रैखिक घनत्व लैम्डा वन, इस पर आवेश के रैखिक घनत्व लैम्डा टू। तो चूंकि सर लैम्डा बराबर होता है Q बट्टा L, क्या होता है पढ़े ना अभी आप, Q बाय L, तो इसीलिए सर लैम्डा वन बट्टा लैम्डा टू बराबर Q one बट्टा एल वन बट्टा क्यू टू बट्टा एल टू, और इसी को जब पलटेंगे सर तो ये हो जाएगा Q one बट्टा एल वन गुना एल टू बट्टा क्यू टू। बात समझ गए। अब देखो यहाँ लैम्डा वन बट्टा लैम्डा टू बराबर, देखो क्यू वन एल वन को उधर दो, एल क्यू टू को यहाँ ले आओ, तो क्यू वन बट्टा क्यू टू गुना एल टू बट्टा एल वन। अब वैल्यू रख दो, कैलकुलेशन कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखो Q1 बट्टा Q2, Q1 बट्टा Q2 का मतलब क्या, Q1 का वैल्यू हो गया आपको तीन, Q2 का वैल्यू हो गया दो। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये जो है सर लैम्डा वन बटा लैम्डा टू का जो अनुपात होगा, क्यू वन का अनुपात तीन है तो तीन बटा दो गुना एल वन बटा, तो एल टू का वैल्यू तीन, एल वन का वैल्यू दो, तो एल टू बराबर हो जाएगा तीन बटा कौन चीज दो, तो दोनों को गुना भागा कर दो, तीन तिया नौ बटा दो दूना चार, मतलब नौ अनुपात चार आंसर। ठीक है, लैम्डा ये अनुपात निकाले हैं, लैम्डा वन अनुपात लैम्डा टू, इसको बाद बट अनुपात में लिखोगे तो नौ अनुपात चार होगा ना। समझ में आया, कोनो दिक्कत? कितना आंसर आया, नौ अनुपात चार। ठीक है, आ, इसका नहीं, नहीं दिया हुआ है आंसर। चलिए, यदि समझ में आया तो दबा के शेयर करिए इस सेशन को, ठीक है। यदि बहुत अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्त के साथ शेयर करिए ताकि हमें भी एक अलग मोटिवेशन मिलते रहे और हम हमेशा आप लोग के लिए तत्पर रहें, ठीक है। बाय बाय, गुड नाइट। तिरपन मिनट।